इंग्लैंड ने पहले टेस्ट में अनुभव पर लगाया दांव। इंग्लैंड के कस्तान बेन स्टोक्स ने कुछ दिनों पहले इशारा किया था कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एशेज सीरीज में वह अपने बोलिंग अटैक में तेज गेंदबाज मार्क वुड को रखना चाहते हैं, लेकिन पहले टेस्ट के लिए बुधवार को जब टीम की घोषणा हुई तो उसमें वुड का नाम शामिल नहीं था। थिक टैंक ने एक बार फिर वुड पर अनुभवी स्ट्अर्ट ब्रॉड को तरजीह देते हुए अनुभवी जेम्स एंडरसन के साथ उन्हें भी अंतिम एकादश में शामिल किया। शुक्रवार से शुरू हो रही सीरीज के लिए इंग्लैंड की टीम में ब्रॉड और एंडरसन के साथ ओली रॉबिन्सन भी होंगे। इस तिकड़ी के अलावा स्टोक्स खुद भी गेंदबाजी करते दिख सकते हैं। बुधवार को उन्होंने नेट्स पर गेंदबाजी का भी अभ्यास किया। बोलिंग अटैक में ये चयन इंग्लैंड का बदला अप्रोच बता रहा है, जिसने 2021-22 एशेज सीरीज के पहले टेस्ट में एंडरसन और ब्रॉड की जगह रॉबिन्सन, वुड और क्रिस वोक्स को अपनी अंतिम एकादश में रखा था, लेकिन इस बार एशेज के पहले मुकाबले के लिए इंग्लैंड ने अनुभव पर जोर दिया है। हुसैन का अनुमान एशेज सीरीज दुबई। पूर्व इंग्लिश कप्तान नासिर हुसैन ने एशेज सीरीज के परिणाम की भविष्यवाणी करते हुए कहा है कि यह सीरीज मेजबान इंग्लैंड टीम तीन माइनस दो से जीतेगी। उन्होंने कहा, इंग्लैंड जिस तरह से खेल रहा है उसके कारण मुझे बहुत सारे ड्रॉ नहीं दिख रहे हैं। इंग्लैंड में ऑस्ट्रेलिया नहीं जीता है। 2001 से इंग्लैंड में सिर्फ एक एशेज सीरीज जीती है, लेकिन वे हमेशा करीब रहे हैं। मैं इंग्लैंड के लिए तीन माइनस दो जा रहा हूं। हुसैन ने कहा कि ओली रॉबिन्सन सबसे ज़्यादा विकेट निकालेंगे। पहले टेस्ट के लिए England XT Ben Duckett, Jack Crawley, Ollie Pope, Joe Root, Harry Brook, Ben Stokes, कप्तान, Jonny Bairstow, wicket keeper, Moeen Ali, Stuart Broad, Ollie Robinson, James Anderson. Edgbaston में बुधवार को बॉलिंग प्रैक्टिस करते इंग्लैंड के कप्तान बेन स्टोक्स।